हेलो बच्चों, तो आज लेकर आए हैं class06 का सॉल्यूशन चैप्टर नंबर फर्स्ट का, जिसका नाम है कि भोजन कहाँ से आता है। भोजन कहाँ से, इस चैप्टर का हम लोग सॉल्यूशन करेंगे आज, अध्याय को ख़त्म करेंगे यानी कि अभ्यास को पढ़ेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन दिया गया है कि क्या सभी जीव जंतु एक ही प्रकार का भोजन करते हैं? तो आंसर लिखिएगा कि नहीं। पहला का आंसर लिखिएगा उत्तर नहीं, सभी जीव जंतु एक ही प्रकार का भोजन नहीं करते हैं। यह है पहला का आंसर। हम लोग, हम लोग जो है class में पढ़े थे, class की जब थ्योरी हम बता रहे थे तब उसमें पढ़े थे कि भोजन करने के आधार पर जंतु को तीन वर्गों में बांटा गया है। कौन-कौन? पहला सर्वाहारी यानी कि शाकाहारी, सर्वाहारी और मांसाहारी, तीन वर्गों में बांटा गया था। ठीक है, तो सभी जंतु एक ही प्रकार का भोजन नहीं करते हैं। अगला क्वेश्चन है हम लोगों का कि चार पौधों का नाम लिखिए तथा बताइए उनके कौन से भाग का उपयोग हम भोजन के रूप में करते हैं। तो लिखिएगा आंसर, दूसरा का उत्तर लिखिएगा। तो इधर लिख लीजिएगा पौधा के नाम, पौधे का नाम, इधर लिखिएगा खाए जाने वाले भाग, खाए जाने वाला भाग। तो देखिए सबसे पहला हम लोग लिखेंगे पालक।
तो पालक का हम लोग कौन सा भाग खाते हैं? तो पालक का हम लोग पत्ती खाते हैं। इसको भी हम लोग थ्योरी क्लास में पढ़े थे कि पौधों के खाने योग्य भाग किसे कहा जाता है, और उसके बाद हम लोग ये सब के बारे में जाने थे। तो आप लोग अगर थ्योरी क्लास नहीं देखे हैं तो उसको जाकर एक बार ज़रूर देख लें। तो देखिए दूसरा नंबर है, लिखेंगे आलू। तो आलू का हम लोग क्या खाते हैं? तो आलू का हम लोग तना खाते हैं। तीसरा नंबर में लिखेगा मूली। मूली का हम लोग क्या खाते हैं? तो जड़ और पत्ती। मूली का दोनों खाते हैं, जड़ और पत्ती दोनों। चौथा नंबर लिखेगा लौकी। तो लौकी का हम लोग क्या खाते हैं? फल खाते हैं। लौका जब फलता है तब उसका फल ही ना हम लोग खाते हैं। तो हम लोगों का दो को, दो क्वेश्चन का जो है आंसर मिल गया है। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो चलिए इसको आप लोग लिख लीजिए, उसके बाद हम लोग इसको मिटाते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। हम लोगों का तीसरा क्वेश्चन है, चार जंतुओं के नाम लिखिए और उनसे प्राप्त भोज्य पदार्थों को बताइए। तो देखिए चार जंतु का नाम लिखेंगे, तो इधर लिखेंगे जंतु, ये है तीसरा का आंसर। लिख लीजिएगा पहले तीसरा नंबर देके उत्तर। एक साइड लिख लीजिएगा जंतु और दूसरे साइड में लिखिएगा उनसे प्राप्त भोज्य पदार्थ। लिख लीजिएगा प्राप्त भोज्य पदार्थ। नंबर फर्स्ट लिखिएगा गाय। गाय से हम लोगों को क्या प्राप्त होता है? दूध। तो दूध लिखेंगे। उसके बाद लिख लीजिएगा मुर्गी। मुर्गी से हम लोगों को क्या प्राप्त होता है? अंडा और मांस। उसके बाद लिख लीजिएगा तीसरा नंबर मछली। मछली से हम लोगों को क्या प्राप्त होता है? तो मांस।
उसके बाद लिखिएगा चौथा नंबर बकरी। बकरी से हम लोग को क्या प्राप्त होता है? दूध और मांस दोनों, दूध और मांस बकरी से प्राप्त होता है। हम लोगों का तीन क्वेश्चन का आंसर मिल गया है। और चौथा है कि दूध से निर्मित भोज्य पदार्थों का नाम लिखिए। तो उत्तर में लिखिएगा चौथा नंबर, चौथा नंबर के उत्तर में लिखिएगा कि दूध से हमें निम्नलिखित खाद्य पदार्थ खाद्य पदार्थ प्राप्त होता है। कौन कौन? तो पहला नंबर में लिखिएगा दूध से हम लोग दही प्राप्त करते हैं। क्या बनाते हैं? दही भी बना लेते हैं, तो दही लिखिएगा। दूसरा नंबर में लिखिएगा, अच्छा इसको ऐसा यहाँ पर रहने दीजिए और डैश दे दीजिए, ठीक है। उसके बाद ऊपर लिख लीजिएगा, इसको मिटा देते हैं। देखिए दूध से प्राप्त खाद्य पदार्थ, तो पहला नंबर लिखिएगा दही, दही दूध का ही बनता है। दूसरा नंबर पनीर, पनीर भी दूध से बनता है। तीसरा नंबर खोआ, खोआ भी किससे बनता है? दूध से बनता है। चौथा नंबर घी, घी किससे बनता है? दूध से बनता है। यह सभी चीज़ किससे बनता है? तो दूध से बनता है। अब यहाँ पे देखिए चौथा का उत्तर है ये, यहाँ से शुरू है कि दूध से हमें निम्नलिखित खाद्य पदार्थ प्राप्त होता है, जैसे कि दही, पनीर, खोआ, घी और सारी चीज़ है जो प्राप्त होता है। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं पांचवा क्वेश्चन की ओर।
देखिए अब हम लोग पांचवा क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, जो है मिलान करने के लिए है। तो कॉलम फर्स्ट को कॉलम सेकंड से मिलाना है, तो लिखिएगा पांचवा क्वेश्चन के उत्तर। तो यहाँ पर लिख लीजिएगा कॉलम फर्स्ट, यानी कि हम ऐसे लिख देते हैं पहला नंबर और यहाँ पे दूसरा नंबर कॉलम सेकंड। तो कॉलम फर्स्ट का पहला क्वेश्चन जो बोलता है वो बोलता है कि शाकाहारी। तो शाकाहारी को मिलाएंगे हम लोग, तो शाकाहारी क्या होता है कि पादप एवं पादप उत्पाद खाते हैं, खाते हैं ना। शाकाहारी किसे बोलेंगे? जो पादप एवं पादप उत्पाद खाता है उसे शाकाहारी बोलेंगे। तो पहला का आंसर जो मिला हम लोगों का दूसरा नंबर का घ ऑप्शन मिला है, पादप एवं पादप उत्पाद खाते हैं। और दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा नंबर क्या बोलता है कि शेर और बाघ। तो शेर और बाघ क्या है? मांसाहारी जंतु है। क्यों? क्योंकि यह जंतु उत्पाद खाते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन का आंसर जो हो जाएगा वो का नंबर हो जाएगा। उसके बाद में है तीसरा नंबर। तो तीसरा नंबर में क्या बोलता है कि दूध अंडा मांस। तो दूध अंडा मांस क्या है? ये जंतु उत्पाद है, क्योंकि यह जंतु से प्राप्त होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ख नंबर, ठीक है। उसके बाद है तीसरा नंबर, सॉरी चौथा नंबर है कि शहद। चौथा नंबर है शहद। तो शहद वाला में देखिए क्या मिलाएंगे कि मधुमक्खी के छत्ते से प्राप्त होता है। शहद कहाँ से प्राप्त होता है हम लोगों को? तो मधुमक्खी के छत्ते से प्राप्त होता है शहद। तो इसका आंसर हो जाएगा घ, ग नंबर, ठीक है। तो ये हम लोगों का पांचवा क्वेश्चन भी फाइनल हो गया है। अब हम लोग छठा क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। तो इसका आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद हम लोग छठे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे छठा क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे तो लिखेंगे छठा नंबर और लिखेंगे उत्तर। इसमें क्या करना है कि रिक्त स्थानों को भरना है। हम लोगों को ऑप्शन भी दिया गया है। हमें पहला क्वेश्चन है कि हमें शक्कर प्राप्त होता है, खाली स्थान है, हमें शक्कर खाली स्थान प्राप्त होता है। तो शक्कर हम लोगों को कहाँ से प्राप्त होता है? तो पहला का आंसर लिख लीजिएगा गन्ना। शक्कर हम लोगों को कहाँ से प्राप्त होता है? तो गन्ना। दूसरा नंबर है कि बंदर खाली स्थान जंतु है। तो बंदर क्या है? शाकाहारी जंतु है। क्या है? शाकाहारी, शाकाहारी जंतु है। शाकाहारी किसे बोलेंगे? तो शाकाहारी उसे बोलेंगे जो पादप एवं पादप उत्पाद खाता है, उसे शाकाहारी बोलते हैं। तो बंदर सिर्फ पादप और पादप उत्पाद ही खाता है। उसके बाद है तीसरा नंबर क्वेश्चन है, यानी कि घ नंबर जो है क्वेश्चन बोलता है कि भोजन से हमें क्या मिलती है। खाली स्थान है कि भोजन से हमें खाली स्थान क्या मिलती है, तो भोजन से हमें ऊर्जा मिलता है। क्या मिलता है? ऊर्जा, जिसको हम लोग बोलते हैं ताकत। भोजन, भोजन नहीं खाइएगा ना तो आपको कमजोरी महसूस होगा, लेकिन आप खाना खा लीजिएगा आपके अंदर एनर्जी यानी कि ऊर्जा बन जाएगा, ताकत आ जाएगा। तो भोजन से हमें क्या मिलेगा? ऊर्जा मिलता है। उसके बाद है चौथा नंबर है कि मनुष्य एवं तिलचट्टा जंतु है। तो मनुष्य एवं तिलचट्टा क्या है? सर्वाहारी जंतु है। मनुष्य एवं तिलचट्टा क्या है? सर्वाहारी जंतु है, क्योंकि यह जो है पादप एवं जंतु दोनों उत्पाद खाते हैं। उसके बाद है हम लोगों का सातवां क्वेश्चन बोलता है कि दिए गए शब्दों से रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। यहाँ भी रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। तो देखिए बाघ खाली स्थान है क्योंकि यह केवल मांस खाता है। तो देखिए यहाँ पे हम लोगों को सातवां का भी आंसर हम लोग लिख लेंगे। तो सातवां का आंसर पहला का, सातवां का पहला क्वेश्चन का आंसर होगा, क्या बोलता है क्वेश्चन कि बाघ खाली स्थान है क्योंकि यह केवल मांस खाता है। तो जो केवल मांस खाएगा उसे क्या बोलेंगे हम लोग? मांसाहारी बोलते हैं। क्या बोलेंगे? मांसाहारी बोलते हैं। सेकंड क्वेश्चन बोलता है, क्या बोलता है कि हिरन केवल पादप उत्पाद खाता है और इसीलिए इसे कहते हैं। तो जो केवल पादप उत्पाद खाएगा उसे हम लोग क्या बोलते हैं? शाकाहारी बोलते हैं। उसके बाद है तीसरा नंबर क्वेश्चन कि तोता केवल खाता है, तोता केवल उत्पाद खाता है, खाली स्थान छोड़ दिया गया है कि तोता केवल खाली स्थान उत्पाद खाता है। तो तोता क्या खाता है? पादप उत्पाद खाता है। क्या वो मांस खाता है? नहीं खाता है। तो क्या करेंगे उसको? पादप भरेंगे उसमें। और चौथा नंबर है क्वेश्चन हम लोग का बोलता है कि जो खाली स्थान हम पीते हैं वह प्राय गाय, भैंस या बकरी से प्राप्त होता है, इसीलिए यह जंतु उत्पाद है। तो गाय, भैंस, बकरी से क्या प्राप्त होता है हम लोग को? दूध प्राप्त होता है। तो इसमें क्या हो जाएगा आंसर? दूध हो जाएगा। और हम लोगों का क्वेश्चन यहीं पे समाप्त होता है, यानी कि यह अध्याय पूरा के पूरा खत्म हो गया। तो देखिए बंधु, अगर आप लोग पहले थ्योरी क्लास नहीं देखे हैं तो थ्योरी क्लास जाकर अवश्य देखें। तो इसी के साथ हम लोगों का यह प्यारा सा क्लास खत्म होता है। तो इसी के साथ मेरे प्यारे बच्चों, जय हिंद, जय भारत।